नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GDS to MTS previous year question paper की वीडियो नंबर 8 में। और आज हम Madhya Pradesh सर्कल का जो क्वेश्चन पेपर है उसको अटेम्प्ट करने जा रहे हैं। दोस्तों, अगर आप भी मेरा GDS to MTS special batch जो है अगर उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको बड़ी खुशी से कर सकते हैं। जो बैच अभी जो है लाइव चल रहा है और इसको ज्वाइन करने के लिए आपको यूट्यूब पर मुझे ज्वाइन करना पड़ेगा। इसकी जो फ़ीस है वो 199 पर मंथ है, एक महीने की नॉमिनल सी फ़ीस रखी है, जिसमें ये सभी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा थोड़ा सा जूम बढ़ा लेते हैं और इतना ठीक है, चलो फिलहाल तो ठीक है। पहला क्वेश्चन रहा स्क्रीन पे कि अकाउंट बैग किस किस ऑफिस के बीच जो है एक्सचेंज होता है। तो अकाउंट बैग जो है हेड ऑफिस और सब ऑफिस के बीच एक्सचेंज होता है, option number D. Question number second कि कौन सी स्टेटमेंट गलत है, नॉट करेक्ट। तो camp bag are not due bag ये सही है क्योंकि कैंप बैग कभी कभार ही बनते हैं। Account bag are due bag ये भी सही है क्योंकि अकाउंट बैग हर रोज़ बनते हैं। Cash bag are due bag ये गलत है, हर रोज़ कैश बैग नहीं बनते, जब कभी भी ज़रूरत होती है तभी इनको बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री कि जो सुप्रिटेंडेंट ऑफ आरएमएस है, अगर सॉर्टिंग लिस्ट में कोई चेंज आया है तो उसके लिए जो ऑर्डर निकालते हैं उनको कौन सा ऑर्डर बोला जाता है, तो उसको ए ऑर्डर बोला जाता है, option number A. Question number four कि ऐसा ऑफिस जहां पर बंद बैग ही रिसीव किए जाते हैं और बंद बैग ही डिस्पैच किए जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं transit mail office, option number B. Question number पाँच कि नीचे के ऑप्शन में से कौन सी ऐसी चीज़ है जो ऑफिस है जो आरएमएस के अंडर नहीं आता है। तो जो नोडल Post office है ये एक Post office है और आरएमएस के अंदर नहीं आता है। बाकी तीनों चीज़, बाकी तीनों, तीनों जो ऑफिस है वो आरएमएस के नीचे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि दमन एंड दीव कौन से पोस्टल सर्कल के नीचे आता है, तो Daman and Diu Gujarat postal circle के नीचे आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन कि Post office के काम करने का जो समय है वो कौन डिसाइड करता है, कौन सी अथॉरिटी डिसाइड करती है, तो head of a circle decide करती है, ऑप्शन नंबर सी।
तो दो स्टेटमेंट दी गई है। पहला है कि पंजाब का जो हेडक्वार्टर है वो अमृतसर है, ये गलत है क्योंकि पंजाब का हेडक्वार्टर चंडीगढ़ है। दूसरा कि गुजरात का हेडक्वार्टर सूरत है, ये भी गलत है, दोनों गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी। जहाँ पर लिखा है कि नॉर्मल वर्किंग डे में, मतलब कि सोमवार से लेकर शुक्रवार तक पोस्टेज स्टैंप को या स्टेशनरी को किस समय तक सेल किया जा सकता है, तो पोस्टेज स्टैंप और स्टेशनरी को एंटायर वर्किंग आवर में सेल जो है किया जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10, पहला पॉइंट है कि रेवेन्यू स्टैम्प को हम as a payment of postage इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये गलत है पहला पॉइंट। दूसरा है कि फिलैटली ब्यूरो फिलैटलिस्ट के लिए खोले गए हैं, तो दूसरा पॉइंट सही है, तो सिर्फ दूसरा पॉइंट सही है, तो option number C. Question number eleventh, इसमें फर्स्ट पॉइंट है कि स्टैंप को right hand side top corner में चिपकाया जाता है, मतलब कि यहाँ पर, ये तो सही है। और हर आर्टिकल के ऊपर दो POSTOFFICE की स्टैंप लगी होनी चाहिए, ये भी सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है, option number A. Question number 12 कि इनमें से कौन सी चीज़ प्रोहिबिटेड नहीं है, तो एक्सप्लो-, एक्सप्लोजिव सब्सटेंस तो प्रोहिबिटेड है। अगर कोई तीखी चीज़ है जिसको अच्छी तरह से पैक नहीं किया है तो वो भी प्रोहिबिटेड है, ठीक है। और किसी लिविंग क्रिएचर को भेजना भी प्रोहिबिटेड है, लेकिन गोल्ड और कॉइन को भेजना प्रोहिबिटेड नहीं है। 1 लाख रुपए तक हम इसको भेज सकते हैं, तो option number D. Question number 13, जब ऑफिशियल पोस्टल आर्टल, आर्टिकल किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल के द्वारा भेजे जाएं तो उसके ऊपर क्या लिखा हुआ होना चाहिए, तो उसके ऊपर ओ आई जी एस लिखा हुआ होना चाहिए, जिसको हम ऑन इंडिया गवर्नमेंट सर्विस बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, post box are available free of cost, ये गलत है, पोस्ट बॉक्स को लेने का चार्ज लगता है। और post box are available in all post office including B O, ये भी गलत है, दोनों गलत है, तो option number B. Post box सिर्फ चुनिंदा POSTOFFICE में ही होते हैं, जैसा भी head of a circle decide करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 कि postal article can be deliver even on indefinite address, ये गलत है, अगर पता अधूरा है तो डिलीवर नहीं किया जाएगा। Pin code facilitate, facilitates effective delivery of article, ये सही है, अगर पिन कोड लिखा होगा तो डिलीवरी करने में आसानी होगी, सो ऑप्शन नंबर डी।
क्वेश्चन नंबर सोलह कि कौन से केस में रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है? रजिस्ट्रेशन इज़ नॉट कंपलसरी. तो इंश्योर केस में तो रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, वीपी में भी कंपलसरी है। अगर पार्सल का वजन चार किलो से बढ़ जाता है तो कंपलसरी है, लेकिन ब्लाइंड लिटरेचर में कंपलसरी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है लेकिन कंपलसरी नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह कि इंटरनेशनल जो ट्रैक्ट पैकेट होते हैं उनका वजन कितना होता है? तो वो दो केजी तक उनको हम भेज सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह कि इंटरनेशनल मनी ट्रांसफ़र से संबंधित कौन सी स्टेटमेंट गलत है? पहली कि सिर्फ बाहर से पैसे इंडिया में आ ही सकते हैं, भेजे भेजे नहीं जा सकते, ये सही है। दूसरा, एक साल में तीस ट्रांजैक्शन ही अलाउ है, ये भी सही है। तीसरा, पाँच पचास हज़ार तक का जो कैश है इसको नकद दिया जा सकता है, ये भी सही है। चौथा कि एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा पचास हज़ार यूएस डॉलर भेजे जा सकते हैं, ये गलत है। तो यही हमारा आंसर है। ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस सौ यूएस डॉलर जो है उनको एक मैक्सिमम जो है भेजा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट का ब्याज पूछा है। जब भी क्वेश्चन आपका एग्जाम होगा तो लेटेस्ट ब्याज की लिस्ट आपने याद करके जाना है, इसको हम छोड़ देते हैं ताकि आपको कभी कन्फ्लिक्ट ना हो। क्वेश्चन नंबर बीस, माई स्टैम्प को कब इंट्रोड्यूस किया गया था? तो दो हज़ार ग्यारह में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिपेक्स एग्जीबिशन में, ठीक है। फिलैटली डिपॉजिट अकाउंट कितने रुपए से खोला जा सकता है? दो सौ रुपये में से खोला जा सकता है। आरपीएलआई पॉलिसी कितने तरह की होती है दोस्तों? छः तरह की होती है। और पीएलआई का जो इंश्योरेंस है ये शुरू तो अठारह सौ चौरासी में हुआ था, लेकिन पोस्ट एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट को ये उस पर कब लागू हुआ था? तो 1894, 23 का सी। और पीओपीएस के डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के साथ और किस मिनिस्ट्री ने इसके लिए एग्रीमेंट किया है, इनिशिएटिव है, वो है ministry of external affair. Question number 25, complete mailing solution कौन प्रोवाइड करवाता है इस पोस्ट में से? तो वो है बिजनेस पोस्ट, जिसमें हम इंसर्शन से लेकर पैकिंग से लेकर पिकअप से लेकर स्टोरेज से लेकर ट्रांसमिशन तक सारा काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, टीडी के केस में कौन सी स्टेटमेंट गलत है? तो पहले में ब्याज दर पूछा है, ये सही है। दूसरे में एटीसी सेक्शन की रिबेट मिलती है, पाँच साल की टीडी में ही मिलती है, याद रखना, ये भी सही है। अकाउंट को खोलते समय कैश भी दिया जा सकता है, चेक भी दिया जा सकता है।
फोर्थ पॉइंट देखिए कि इसको छः महीने से पहले भी बंद करवाया जा सकता है, तो यही पॉइंट गलत है और यही हमसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कि 50 ग्राम की स्पीड पोस्ट को अगर लोकल में बुक करना है तो कितने पैसे लगेंगे? पंद्रह रुपये लगेंगे। अगर इसमें जीएसटी ऐड कर देंगे तो पैसे सतारह रुपये पचास पैसे ऐसा कुछ लगता है, ठीक है। अट्ठाईस, नेशनल फिलेटलिक म्यूज़ियम कहाँ पर है? तो ये है न्यू दिल्ली, डाक भवन में ही है, आई थिंक ग्राउंड फ्लोर पे है। Question number twenty nine, head record office किससे संबंधित है? तो आर रेलवे मेल सर्विस में हेड रिकॉर्ड ऑफिस होते हैं जिसके नीचे सेक्शन काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, लेबल बंडल के बारे में दो स्टेटमेंट लिखी है। पहला कि लेबल बंडल को जब सॉर्ट किया जाता है तो सिंगल आर्टिकल ट्रीट किया जाता है, ये सही है। दूसरा, लेबल बंडल तीन तरह के होते हैं जो कि गलत है। लेबल बंडल दो तरह के होते हैं, एक्सप्रेस और डेफर्ड, ठीक है जी। तो पहला सही है, ऑप्शन नंबर सी। तो ये थे तीस क्वेश्चन। अगर तो आपको अच्छे आ, मतलब कि सभी क्वेश्चन समझ आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप आपकी तैयारी अच्छी हो रही है। लेकिन फिर भी अगर आपको डाउट रह रहा है तो आप जो मेरी वीडियोस हैं उनको देख सकते हैं, जो हमारा लाइव बैच चल रहा है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। मैं सिर्फ आपको डिपार्टमेंट का सिलेबस ही करवाता हूँ, उसके अलावा जो मैथमेटिक्स एंड जीके है वो आपको खुद ब खुद प्रिपेयर करना होगा और उसके लिए बहुत से अच्छे टीचर यूट्यूब पर पहले ही अवेलेबल हैं, तो उसके लिए मैं आपको अलग से नहीं पढ़ाऊँगा, मैं सिर्फ डिपार्टमेंट तक ही चीज़ों को सीमित रखता हूँ। तो आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। जो नेक्स्ट बीस क्वेश्चन रह गए हैं उसको हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे, ठीक है। इसके लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।